तो दोस्तों, India post payment bank का virtual debit card कैसे अपने मोबाइल बैंकिंग से कैसे इसको एक्टिवेट करना होगा, तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं virtual debit card आपके जो भी है आपके रजिस्टर जो भी आपका India post payment bank mobile app है इस पर क्लिक कीजिएगा और ओपन चेक करने के बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं कार्ड सेलेक्ट कीजिएगा। जो भी आपका कार्ड है यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं आपको आई I agree पर क्लिक करके आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे दोबारा, अब आपके जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल दीजिएगा, उसके बाद सबमिट आप कीजिएगा। तो आपका जो भी है आपका virtual debit card successfully updated हो चुका है। अब यहाँ पर मैनेज लिमिट आप सेट कर सकते हैं, जो भी ट्रांजेक्शन आप करना चाहते हैं। आपको यहाँ पर जैसे ट्रांजेक्शन जो भी आप लिमिट सेट कर सकते हैं, कितना ट्रांजेक्शन हो जाए, तो आपको अपना जो भी अमाउंट डालना चाहते हैं अमाउंट डाल के आपको कंटिन्यू पर क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पर कंटिन्यू एंड कंफर्म पर क्लिक कीजिएगा। आपका जो रजिस्टर मोबाइल नंबर उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के आपको सबमिट करना है। सक्सेसफुली लिमिट आपका अपडेट हो चुका है। अब इसी तरह से आपका जो भी ब्लॉक करना चाहते हैं, अपना कार्ड ब्लॉक करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर रुपये पर क्लिक करना होगा। रुपये कार्ड पर क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पर अपना कार्ड सेलेक्ट कीजिएगा। अब यहाँ पर आप जो कार्ड है वहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा। अब यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा फर्स्ट और सेकंड, तो आपको नीचे वाला आपको इंटर करना होगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं आपको टेम्परेरी ब्लॉक या अनलिमिटेड ब्लॉक करना चाहते हैं, अब यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा। तो अब ओके कीजिएगा। जैसे ओके करेंगे आप, और यहाँ पर आपको लिखना होगा टेम्परेरी, तो आप टेम्परेरी ब्लॉक करना चाहते हैं एटीएम कार्ड को अपने, तो यहाँ पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर सेट कर दीजिएगा कंटिन्यू। आपका जो भी आपको क्लिक करना होगा फिर दोबारा। अब यहाँ पर आपके जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल कर आपको सबमिट कर देना होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे ओटीपी डाल के सबमिट कर दिए। अब यहाँ पर आपको फिर दोबारा ऑन करना है अपने virtual debit card, तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं ऑन करने के लिए आपको क्या करना होगा, रुपये पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर डेबिट कार्ड और फर्स्ट वाला सेलेक्ट करना होगा। जैसे फर्स्ट वाले सेलेक्ट किए, अब यहाँ पर देख सकते हैं तो आपको यहाँ पर लिखना होगा आपका जो डेबिट कार्ड है ऑन अनलिस्टेड करना होगा, तो आपको यहाँ पर अनलिस्टेड कर दिया, कन्फर्म। आपका जो भी आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर आपको सबमिट कर देना होगा। तो आप देख सकते हैं आपका जो भी है कार्ड अपडेटेड हो जाएगा, आप ट्रांजेक्शन कर सकते हैं और।